इतिहास की दिलचस्प कहानियों के लिए बेल आइकन दबाएँ और सब्सक्राइब करें Live History India.
Prayagraj या इलाहाबाद, ये भारत के सबसे पवित्र शहरों में से एक शहर है, क्योंकि यहाँ गंगा, यमुना और सरस्वती तीन पवित्र नदियों का संगम होता है। हालाँकि सरस्वती नदी नजर नहीं आती है, उसे अदृश्य माना जाता है। इलाहाबाद को इस त्रिवेणी संगम के लिए जाना जाता है और यही वजह है कि यहाँ रोजाना लाखों लोग पवित्र नदी में डुबकी लगाने आते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि भारत में अंग्रेजों के शासनकाल में इलाहाबाद एक दिन के लिए देश की राजधानी बन गया था? इलाहाबाद शहर जितना पवित्र है उतना ही ऐतिहासिक भी है। प्राचीन इतिहास में गंगा और यमुना के बीच वाले क्षेत्र का अभिन्न अंग रहने के बाद मुगलों के दौर में भी इलाहाबाद उरूज पर रहा। ये शहर स्वतंत्रता संग्राम के दौरान कई क्रांतिकारी गतिविधियों और मुहिम का गढ़ भी रहा। इसके अलावा ये मदन मोहन मालवीय और जवाहरलाल नेहरू जैसे कुछ महान नेताओं का गृहनगर भी रहा है। कुल मिलाकर इलाहाबाद का अतीत बहुत समृद्ध और कहानियों से भरा हुआ है। लेकिन इस शहर की असली कहानी समझने के लिए इसका हिंदू महाकाव्यों और प्राचीन धार्मिक ग्रंथों से संबंध समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि प्रयाग की कहानी वहीं से शुरू होती है। इस शहर की कहानी जानने के लिए हमने इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में फैकल्टी ऑफ आर्ट्स के डीन और इतिहासकार हेरम चतुर्वेदी से बात की।
तो प्रयाग का ये संस्कृत शब्द है, प्रधन याग। प्र का अभिप्राय अर्थ होता है प्रकष्ट, जो प्रकट हो, और याग बेसिकली मीन्स यज्ञ। तो ये यज्ञ की स्थली थी और ये माना जाता है ब्रह्मा जी की यज्ञ की स्थली थी। ये यज्ञ का जो वेदी होती है उसके आधार पर इसका नाम प्रयाग पड़ा। जब हम बात करते हैं ना संगम की, प्रयाग मतलब संगम, और इसीलिए वो देखिए तंत्र में भी, हठ योग में भी इसका जिक्र आता है। गंगा जमुना सरस्वती की तरह वहाँ इड़ा पिंगला और सुषुम्ना नाड़ी ना, तीन। तो वो इसलिए भी है कि लोग पूछते हैं सरस्वती अदृश्य है। सरस्वती अदृश्य को भी हमें समझना पड़ेगा, यानी इतिहास के साथ अगर भूगोल और भूगर्भ शास्त्र, ज्योग्राफी और जियोलॉजी का अध्ययन हो, तभी हम इस बात को समझ सकते हैं। तो वहाँ से पता चलता है कि क्या-क्या परिवर्तन हुए और उस परिवर्तन में जो भी देखिए, हम लोग सुनामी देख चुके हैं, हम लोगों की पीढ़ी ने सुनामी देखी है और उसका फल देखा क्या हुआ था। तो उसी तरह एक बहुत बड़ी कोई प्राकृतिक आपदा हुई थी जिसमें ये सरस्वती सबटेरेनियन या अंडरग्राउंड हो गई, अदृश्य हो गई, जमीन के नीचे बहने लगी। और जमुना जो कि पश्चिम वाहिनी थी, सरस्वती के साथ बहती थी, अरब सागर में मिलती थी, वो पूर्व वाहिनी हो गई और गंगा से उसका संगम इलाहाबाद पे होने लगा। तो हो सकता है कि सरस्वती की कोई सहायक नदी जिसे ट्रिब्यूटरी कहा जाता है, वो चली आई हो जमुना के साथ साथ प्रवाहित होती हुई। ये प्रयाग का उल्लेख आपको वाल्मीकि रामायण में भी मिलता है, वेदव्यासकृत महाभारत में भी मिलता है। और जैसे ही संगम का स्थल है, वहीं पर त्रेता युग में भारद्वाज जी का आश्रम था, वाल्मीकि जी ने वर्णन किया है, और भारद्वाज आश्रम आज भी मौजूद है। तो ये प्रयाग की प्रारंभिक बात है। देखिए, history के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे तो बुद्ध जी के यहाँ आगमन की चर्चा है, विहारों की चर्चा है, जैन तीर्थंकरों के आगमन की चर्चा है, और इसीलिए ये स्थान सिर्फ एक मत एक धर्म का नहीं, सभी मत मतांतरों का एक बहुत बड़ा केंद्र हो गया। इसी से इसका रिलीजियस, स्पिरिचुअल, धार्मिक, आध्यात्मिक महत्व बढ़ता है। और शैव मतावलंबी भी, नाथ संप्रदाय वाले भी, सिद्ध भी, यहाँ सब आपको मिलेंगे, सबके वो मिलेंगे, क्योंकि ये अपने आप में एक महत्वपूर्ण स्थान था।
प्रयाग विभिन्न आस्थाओं का तीर्थ केंद्र रहा है, लेकिन इस क्षेत्र के आसपास कौशाम्बी जैसे स्थानों से मिले सबूतों से पता चलता है कि ये क्षेत्र कितना प्राचीन है। कौशाम्बी महाजनपद के समय से ही एक महत्वपूर्ण राजधानी रही थी। प्राचीन इलाहाबाद के बचे रह गए अवशेषों में से सबसे महत्वपूर्ण अवशेष है इलाहाबाद स्तंभ। हालाँकि इसके इतिहास को लेकर विद्वानों में मतभेद है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि तीसरी सदी ईसा पूर्व का ये अशोक स्तंभ कौशाम्बी में था, जहाँ से इसे इलाहाबाद लाया गया था। स्तंभ पर सम्राट अशोक, उनकी पत्नी करुवकी के अभिलेख और कौशाम्बी के प्रधान का फरमान अंकित है। इसके अलावा इस पर गुप्त सम्राट समुद्रगुप्त से संबंधित प्रसिद्ध प्रयाग प्रशस्ति भी अंकित है। प्रयाग प्रशस्ति गुप्त काल के कवि हरिसेन ने लिखा था और इसे प्राचीन भारत की जानकारी का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत माना जाता है। प्रयाग कुषाण और मौर्य जैसे महान साम्राज्यों का एक हिस्सा था। इसका जिक्र चीनी भिक्षु और यायावर हुएनसांग के दस्तावेजों में भी मिलता है।
जो रिकॉर्डेड history है वो ह्वेनसांग से मिलती है कि कैसे हर्ष आ रहा है, कैसे हर छठवें वर्ष वो कर रहा है, और सर्वस्व वो कह रहा सर्वस्व दान कर जा रहा है।
तो वो सर्वस्व दान और फिर किले के बगल में वो वट वृक्ष की परिकल्पना जो हम लोग करते हैं, वो जो उसने चर्चा की है कि किले की दीवार से चढ़ जाते हैं उस पर और उससे कूद जाते हैं और मोक्ष की प्राप्ति की। तो ये एक बाकायदा रिकॉर्डेड history हमें उसके बाद से मिलने लगती है और इसकी चर्चा लगातार मिलती है। और सबसे महत्वपूर्ण है, वो भी चर्चा करता है, बाकी जगह भी रिकॉर्ड मिलता है कि एक पातालपुरी का मंदिर था। पातालपुरी के मंदिर का वर्णन जो ह्यून सांग करता है वो आज भी मौजूद है। जब इस सरकार ने उसको खोला इस कुंभ के बहाने, जिसे कुंभ नाम दिया गया है, अर्ध कुंभ 2019 में जो हुआ, तो हम लोगों ने पाया वो पातालपुरी का मंदिर बिल्कुल सुरक्षित संरक्षित था। और अकबर के काल के दस्तावेज मिलते हैं, मदद माश दिया गया उनको कि यहाँ पर निरंतर पूजा होती रही और जिस परिवार को दिया गया उनके पास ये मदद माश का फरमान सुरक्षित है। और उसकी पुष्टि सलीम तो यहाँ सूबेदार रहा, उसकी पुष्टि उसने की, बाद के बादशाहों ने की और निरंतर उन्हीं के पास रहा। देखिए, सुरक्षित और संरक्षित रहा पातालपुरी मंदिर, बावजूद इसके कि अकबर ने किला बनवाया वहीं उसी के ऊपर, और वो मंदिर वैसी की वैसी आज भी सुरक्षित है, वटवृक्ष मूल वाला आज भी सुरक्षित है। इसी से हम समझ सकते हैं कि कोई इस तरह का भेदभाव मध्यकाल में भी उतने स्तर पे नहीं था जितने माना जा रहा है। लेकिन एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि जब तक बसाहट नहीं है तब तक ये क्षेत्र प्रयाग वन का पूरा क्षेत्र है। कड़ा मानिकपुर से इधर कोई बसाहट नहीं है। हाँ, संगम के उस पार अगर आप जाइए, पूरब में जाइए, तो आपको झूसी दिखाई देती है, प्रतिष्ठानपुर प्राचीन। और अगर दक्षिण में चली जाइए तो आपको अरैल मिलता है, जहां बाद में रामानंद की कचहरी थी। तो उसको अगर ध्यान से देखा जाए तो ये प्रयाग वन के ही नाम से जाना था, तो यहाँ वन था और भारद्वाज जी का आश्रम था उस वन में, जहां पर उनकी वेदशाला थी, जहां पर वो रसायन शास्त्र, खगोल का सबका अध्ययन कर, शस्त्र शास्त्र सबका अध्ययन करवाते थे। दस हजार छात्र उनके उसमें पढ़ते थे गुरुकुल में, और इसलिए इसका बहुत महत्व हमें मिलता है। मध्यकाल के पूरे पीरियड में इलाहाबाद वन ही रहा। प्रयाग क्षेत्र छोटा सा था संगम के आसपास का। बाकी जो इलाहाबाद क्षेत्र का प्रशासन था वो जो इसे आज हम कौशाम्बी कहते हैं, वहां पर एक जगह है कड़ा मानिकपुर। कड़ा जो है वो गंगा नदी के दक्षिण में है और मानिकपुर उसके उत्तर में है और गंगा बीच में बह रही है। तो कड़ा मानिकपुर जोड़ करके बना कड़ा मानिकपुर।
और यहीं से सारा प्रशासन होता था मध्यकाल में। और ये अलाउद्दीन खलजी जैसे शासक का शुरू में इकता रहा, उसका यहाँ का गवर्नर रहा, यही उसने अपने चचा को मारा, जलालुद्दीन फरोज खलजी, चचा भी है, ससुर भी है, उसका शासक भी है, उसको मारा है और यहीं से वो शासक बना। तो ये कड़ा मानिकपुर से वहाँ तक का प्रशासन देखा जा रहा है। और ईस्टर्न रीजन में जब मुगल आ गए हैं तो वहाँ बहुत ज़्यादा उपद्रव होता था। उपद्रव का एक किस्सा सुना दूँ आपको कि बाबर ने जब अपने बेगों से, बेग मतलब अमीर, अमीरों से कहा कि जरा उधर चले जाओ, कोई तैयार नहीं हुआ। उसने कहा पूर्वी क्षेत्रों में नहीं जाएँगे हम लोग, यहाँ तो रह लेंगे पूरे उत्तर भारत में, पश्चिमोत्तर भारत में, लेकिन पूर्वी क्षेत्रों में नहीं जाएँगे क्योंकि वो अफगानों का होल्ड था। आपको मालूम है अफगानों को ही हराया था 1526 में इब्राहिम लोदी को, बाबर आया था, कोई जाने को तैयार नहीं हुआ। हुमायूं अफगानों की वजह से पलायन करने के लिए बाध्य हुआ। दोनों युद्ध यहीं हुए, चौसा में और बिलग्राम में, और वो चला गया। अकबर के समय में आप पाती हैं कि अकबर को भी निरंतर पूर्वी क्षेत्रों में अभियान पे आना पड़ा, हर बार कड़ा मानिकपुर आता था। तो उसके जहन में ये बात आई कि अगर एक हम किला बनाएँ स्ट्रेटेजिक सामरिक दृष्टिकोण से, तो वो जगह यही सबसे अच्छी होगी।
मुगल बादशाह अकबर के शासनकाल में यहाँ के इतिहास का एक नया अध्याय शुरू हुआ था। अकबरनामा में अबू फजल लिखते हैं कि बादशाह ने प्राचीन प्रयाग के पास एक नया शहर बसाया था और सन पंद्रह में वहाँ एक किला बनवाया था। वह इसे इलाहाबाद कहते थे। ये प्रयाग के करीब बसाया गया एक नया शहर था। ये शहर मुगलों के दौर में एक सूबा बन गया था, जहाँ बहुत खुशहाली आ गई थी। शहजादे सलीम यानी जहांगीर ने इसे अपनी राजधानी बना लिया था, लेकिन इस स्थान का संबंध अकबर के सबसे लाडले पोते खुसरो की त्रासद कहानी से भी है। यहीं खुलदाबाद इलाके में खुसरो बाग में उनका मकबरा है।
लेकिन ये एक इर्रेगुलर सा क्षेत्र था, इसीलिए किला यहाँ पर बड़ा इर्रेगुलर किला है। अकबर के बाकी किलों को देख लीजिए, आगरे को देख लीजिए, लाहौर को देख लीजिए, आप फतेहपुर सीकरी देख लीजिए, ये फर्क है। और इलाहाबाद का किला बहुत इर्रेगुलर पैटर्न पे बनाया उसने। क्यों? क्योंकि संगम का इलाका था। फिर वो चाहता था कि अफगान इसको इस्तेमाल ना कर पाए तो नदी के इस पार बने, सुरक्षात्मक दृष्टिकोण से। और यहीं से फिर वो अफगानों के खिलाफ आक्रमण करता था और उसने पूरे पूर्वी क्षेत्र को नियंत्रित कर दिया था, संगठित कर दिया था। और 1580 आते आते वो सूबों का गठन करता है, तो इस सूबे का नाम इलाहाबाद करता है। इलाह, मनु की पुत्री, ब्रह्मा के मानस पुत्र। तो वो इला, इलावास का नाम चला आ रहा है, अकबर नाम नहीं बदलता है। ये नाम इलावास से इलाहाबाद या इलाहाबाद मिलता है शाहजहां के काल में। ये तो जब अंग्रेज आए, जिस तरह से प्रोनाउंसिएशन करते थे, कानपुर को C A W N P O R E Kanpur, Jabalpur J U double P double B U L P U R E Jabalpur, उसी तरह उन्होंने इलाहाबाद को कर दिया Allahbad. तो ये एक बात इतिहास की है जो हमें गौर करनी है, डिस्टॉर्शंस लैंग्वेज का कैसे होता है और उससे पूरी पूरी एक जिसे कहते हैं कल्चरल परिवर्तन कैसे आता है, ये अंग्रेजों से हमें समझना पड़ेगा, अंग्रेजों के काल से। तो ये इलाहाबाद है जो अकबर बना रहा है। जब अकबर बना रहा है इलाहाबाद, यहाँ किला बना रहा है, तो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो सबसे पहले सोचता है कि गंगा को रोकना है, नहीं तो हमारे किले की सुरक्षा नहीं होगी। तो बख्शी बाँध बनवाता है गंगा को रोकने के लिए, गंगा के प्रवाह को। उसी के गंग, उसी के कारण गंगा का कोर्स और बदलता चला गया, पूरा उसका प्रवाह क्रम। अब ये बख्शी बाँध बड़ा मजेदार है। किले के साथ किले का प्रबंध करने के लिए, वहां सैन्य छावनी का प्रबंध करने के लिए जो व्यक्ति रखा जाता था, नियुक्त किया जाता था, वो बख्शी कहलाता, प्रांतीय बख्शी। ये मीर बख्शी डिफेंस मिनिस्टर होता था मुगलों के अधीन, उनके अंडर ये प्रांतीय बख्शी होते थे। तो ये बख्शी का दायित्व होता था, पुल बनाए, बाँध बनाए, सैन्य व्यवस्था करे, तो बख्शी बाँध इसीलिए कहलाया। तो एक तरफ उसने गंगा पे बाँध बंधवाया, दूसरी तरफ उसने यमुना पे, यमुना पे बाँध उसने खुद बंधवाया, इसलिए उसका नाम यमुना बाँध रख दिया गया। और सबसे मजेदार बात, किला बनाने के बाद उसने किले के पूरे के पूरे पश्चिम क्षेत्र में एक जिसे कहते हैं वॉल्ड सिटी का निर्माण करवाया। ये शहर भी इलाहाबाद कहलाया। तो मुगलों के काल में किला तो बन गया, वॉल्ड सिटी बन गई। जब वॉल्ड सिटी बन गई तो बाग खूब सारे बने हैं। और जहांगीर को अगर पढ़िए तुजुके जहांगीरी, तो उसमें मिलता है कैसे खुसरो को उसने कैद कर रखा और खुसरो को आजाद किया है कि शाम को जाओ टहलो, कहाँ टहलो, शरारा बाग। तो किले के जो तुरंत आपको पश्चिम में दिखाई देता वो शरारा बाग का इलाका है। और बाग खत्म होता है जाके खुलदा बाग पे। खुलदा बाग का इसलिए महत्व है कि खुलदा बाग का बाग एक था बड़ा जबरदस्त, ये बाग उसकी सैरगाह थी। और खुलदाबाद इसलिए महत्वपूर्ण है, खुलदाबाद इलाहाबाद का पश्चिमी द्वार था, वर्ल्ड सिटी का पश्चिमी द्वार, तो वहां बंद हो जाते। और ये खुलदाबाद का बाग अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। और जो गेट है उसका, उस गेट को अगर आप देख लीजिए, वो मुख्य द्वार है।
खुलदाबाद की सराय से बाग में घुसने का जो उसका रिसोर्ट था जहांगीर का, वो गेट अगर आप देख लें तो वही मुख्य द्वार आपको दिखाई देगा, बिल्कुल रेप्लिका उसका जो किले का मुख्य द्वार है, और बिल्कुल वैसे ही आपको दिखाई देगा फतेहपुर का, फतेहपुर सीकरी का मुख्य द्वार। तो ये मुख्य द्वार ऐसा समझ में आता है कि अकबर के काल में बना होगा, क्योंकि सबकी स्टाइल, सबकी डिजाइन, मतलब उसमें जो अंदर बनी हुई चित्रकारी वो तक वैसी ही है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण इलाका था। और ये तो बाद में जब उसकी बेगम वहां पर आत्महत्या कर ली थी शाह बेगम ने, तो उसका मकबरा बना। और तब बाद में 1622 में जब उसके ज्येष्ठ पुत्र खुसरो की हत्या, मैं तो हत्या ही कहता हूँ, हत्या करी खुर्रम ने जो शाहजहां बना, और यहाँ आ गया, तीन जून के सवेरे भेज दिया गया आगरा से कि जाओ इलाहाबाद में दफन कर दो इसे, तब ये खुसरो बाग कहलाया। नहीं, उससे पहले खुलदाबाद का बाग कहलाता। खुसरो अगर उस स्थिति में ना होता कि अकबर का उत्तराधिकारी है, वास्तविक उत्तराधिकारी, वास्तविक उत्तराधिकारी मैं इसलिए जोड़ दे के कह रहा हूं क्योंकि जो सांस्कृतिक समन्वय का अकबर का विचार था वो हमें पूरा का पूरा खुसरो में दिखाई देता है, इसीलिए वो खुसरो पे जोड़ दे रहे हैं। और खुसरो को अंततोगत्वा बड़ी ट्रेजेडी है ना, कि खुसरो को मारा इसलिए गया क्योंकि नूरजहां चाहती थी उसकी बेटी लाडली बेगम से शादी कर ले, लेकिन खुसरो का नाम आता है तो एक चीज बता दूं, अकेला मध्यकालीन शासक है जो एक विवाह करता है। ऐसे में जब लाडली बेगम से विवाह मना कर देता तो सोचती है इसे हटाओ रास्ते से। खुर्रम से बहुत ज्यादा करीबी है, लेकिन खुर्रम से बाद में नाराजगी हो जाती है, खुर्रम या शाहजहां विद्रोह भी करता है, उसके बावजूद भी दक्कन वही संभाल सकता है, इसलिए जब शर्त लगाता है खुसरो हमें दे दो, कहते हैं जाओ अच्छा है भला टले, मालूम है मार देगा खुसरो को, वो कहते मर जाने तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन आप सोचिए, वो खुसरो जब मार दिया जाता है षड्यंत्र के तहत, सब शिकार पे चले जाते हैं दिखाने के लिए कि हमने कुछ नहीं किया, उसका मर्डर हो जाता है। और वहां जहां उसे गाड़ा गया है वहां पर मेला लगने लगता है, लोग जियारत करने लगते हैं, मन्नत मांगने जाने लगते हैं। तो फिर वो कहता है कि भैया मैं नहीं संभाल सकता, ये ताबूत हम आगरा भेज रहे हैं। दो जून 1622 को ये ताबूत आगरा पहुंचता है। आपको बताऊं, देखते देखते आगरा जो राजधानी है वहां की व्यवस्था बिगड़ जाती है। मीर बख्शी मौजूद है, दीवान वजीर मौजूद है, वकील मुतलक मौजूद है, मीर बख्शी मौजूद है, कोतवाल मौजूद है, सारी व्यवस्था छिन्न भिन्न।
जैसे कि बिल्कुल कुछ व्यवस्था नाम की चीज ही नहीं मुगल काल। एक दिन में इतनी घबराहट हो गई कि दूसरे दिन अल सुबह तीन जून 1622 को ताबूत रवाना कर दिया कि जाओ इलाहाबाद, जहाँ इसकी माँ दफन है, शाह बेगम या मानबाई, वहीं पे इसको दफन कर दो। तो सबसे पूरब में इसकी मज़ार दिखाई देती है खुसरो बाग में। उसके बाद इसकी बहन की सुल्तान निसा की है, जो बाद में दफना दी गई सिकंदरा में अकबर के उसमें, और फिर इसकी माँ का है। इलाहाबाद सूबे का, सूबा के नाम इलाहाबाद था और सूबे की राजधानी इलाहाबाद थी। तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण जगह है जहाँ से आप दक्षिण भी जा सकती हैं, जहाँ से आप पूरब भी जा सकती हैं। तो इसलिए उसका महत्व पूरे मुगल काल में बना रहता है इलाहाबाद का। और सूबा है और सूबे का हेडक्वार्टर्स इलाहाबाद है। कभी महत्व, और देखिए कितना महत्व है, यहाँ अपने सबसे विश्वास पात्र व्यक्ति को नियुक्त किया जाता था, क्योंकि उनकी राजधानी के पूर्वी हिस्से का पहला पहला अगर कोई सूबा है तो इलाहाबाद है। अकबर ने किसको रखा? अपने बड़े बेटे सलीम को। शाहजहां ने किसको रखा? अपने बड़े बेटे दारा को। ये लोग यहाँ के सूबेदार रहे। तो सूबेदार इलाहाबाद का महत्व ना होता तो राजकुमार को एक तरह समझ लीजिए वली अहद के लिए, उत्तराधिकारी के लिए ये नियत हो गया था कि ज्येष्ठ पुत्र है, बड़ा पुत्र है, तो यही यहाँ का वो होगा सूबेदार। यहाँ से ट्रेनिंग ले लेगा, प्रशिक्षण ले लेगा, ये संभाल लिया तो पूर्वी क्षेत्र संभाल लेगा, दक्कन के क्षेत्र को जो मार्ग है उनको संभाल लेगा, बघेलखंड बुंदेलखंड से होते हुए जो जा रहा है, और फिर बाकी चीजें संभल जाएँगी। शिवाजी के एस्केप में भी अगर आप देखिए तो इलाहाबाद का जिक्र आता है, इलाहाबाद से वो बुंदेलखंड होते हुए गए मराठा लैंड अपने वापस। तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण अपने आप में क्षेत्र बना रहा पूरे मध्यकाल में।
मुगलों के बाद इलाहाबाद शहर से अंग्रेज़ों का संबंध जुड़ गया। इसके पहले कुछ सालों तक मराठों ने शहर पर हमले किए थे। 21 अक्टूबर सन 1764 में मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय, अवध के नवाब शुजाउद्दौला और बंगाल के नवाब मीर कासिम की संयुक्त सेना का बक्सर में ईस्ट इंडिया कंपनी के मेजर हेक्टर मनरो की सेना से मुकाबला हुआ था। मुगल और उनकी संयुक्त सेना युद्ध हार गई और बादशाह शाह आलम द्वितीय को इलाहाबाद किले में कैद कर दिया गया, जहाँ ईस्ट इंडिया कंपनी और मुगलों के बीच एक संधि हुई। इस संधि के तहत मुगल बादशाह को कंपनी की निगरानी में इलाहाबाद किले की चार दीवारी में महदूद कर दिया गया और इलाहाबाद अंग्रेज़ों के हाथों में चला गया। सन अठारह सौ सत्तावन में इलाहाबाद विद्रोह का केंद्र भी बन गया।
औरंगज़ेब के बाद जब मुगल सत्ता डगमगाई है तो 1750 के आसपास के बाद आप पाती हैं कि ये दो बड़े जो क्षेत्रीय शासक थे, उनके बीच ये एक संघर्ष या प्रतिद्वंदिता का की वजह बन गया। वो कब्जा करना चाहते थे इलाहाबाद पे। एक तरफ़ बंगश नवाब और दूसरी तरफ़ अवध नवाब। इन दोनों के बीच ये संघर्ष की कॉकपिट या युद्ध स्थली बन गई थी। और बड़ा ज़बरदस्त विवरण मिलता हमें कैसे बंगश नवाब ने आक्रमण किया, लगभग किला जीत लिया था। स्थानीय शासक सब उसी के साथ हो गए। देखिए, ये स्थानीय शासक जो होते थे, क्षेत्रीय शासक जो होते थे क्षत्रप, वो जिसको शक्तिशाली देखते थे उसके साथ जुड़ जाते थे। तो उन्होंने अवध क्षेत्र में रहने के बावजूद उनको छोड़ा और वो उनके साथ जुड़ गए। लड़ा कौन? गिरी के नेतृत्व में संन्यासी नागा साधु जो इत्तेफाक से वहाँ लेटे हनुमान पे मौजूद थे, वो लड़े और हारा युद्ध जिता दिया अवध के नवाब को और उनको खदेड़ते हुए ले गए। जब वो खदेड़ के भागने लगे तो सोचिए पूरी वर्ल्ड सिटी चलाते चले गए, छोड़ दरियाबाद। दरियाबाद क्यों छोड़ा? क्योंकि अफगानों की बस्ती थी। तो मुगल काल और उत्तर मुगल काल में इलाहाबाद का इतिहास अस्थिरता का इतिहास काल रहा, इतिहास रहा है। अगर ब्रिटिश पीरियड की बात करें तो सबसे पहले तो अठारह से शुरू करना पड़ेगा हमें। सबसे पहले भवन जो जिसकी मैं बात किया, स्तंभ की, स्मारक की बात करना चाहूँगा, वो मिंटो पार्क, क्योंकि ये वो जगह है, ये बना 1910 में। अठारह सत्तावन की क्यों बात कर रहे हैं अभी समझ में आ जाएगा। अठारह सत्तावन के तुरंत बाद जो क्वींस प्रोक्लेमेशन पढ़ा गया वो यहाँ पढ़ा गया, कैनिंग ने यहाँ पर पढ़ा इलाहाबाद में, इसीलिए माना जाता है इलाहाबाद उस एक दिन दो दिन की राजधानी था। और कैनिंग ने जब इसे पढ़ा तो एक बहुत इलाहाबादी, शुद्ध इलाहाबादी, जिसे हम लोग महामानव कहते हैं, इलाहाबाद का वास्तविक पुत्र मदन मोहन मालवीय जी, भारत रत्न, उन्होंने इसका इतिहास को बनाए रखने के लिए, उसकी स्मृति को बरकरार रखने के लिए लॉर्ड मिंटो के समय में एक स्तंभ बनवाया। और ये स्तंभ जो है इस बात का द्योतक है कि कैनिंग के समय में महारानी का प्रोक्लेमेशन या आदेश यहाँ पर पढ़ा गया। वो पूरा आदेश एक संगमरमर के पिलर पे, स्तंभ पर, जैसे पहले स्तंभ बनते थे उस पे बना है। अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति हुई तो अंग्रेज बहुत नाराज था।
और वो नाराज़गी उनके खतों में आपस में दिखाई दे जाती है। वो जब उन्होंने कत्लेआम किया तो उन्होंने कहा कि भैया न्याय से हमें तो उनसे वफा की है उम्मीद, जो नहीं जानते वफा क्या है। तो वो तो न्याय की बात करते थे, लेकिन इतना अन्याय, तो उन्होंने कहा ये इस तरह की परिस्थितियाँ जब विकराल हो जाए, विपरीत हो जाए, तो फिर कठोर कदम, कठिन परिस्थितियों में कठोर कदम उठाने पड़ते हैं। ये तर्क दिया था न्यायोचित साबित करने के लिए, न्यायोचित तो नहीं साबित कर सकते थे, तो ये कर तर्क क्या कुतर्क एक था। और पूरा का पूरा ये जो तीन तीन गांव थे इसको पूरा कटवा के बिछवा दिया। Entire male population was massacred, किसी को नहीं बख्शा, और सामूहिक फांसी दी गई, सामूहिक रूप से जला दिया गया। तीन तीन गांव जल गए और ज्यादातर अफगानियों के गांव थे, पठानों के। और वहां पर कंपनी बाग बना दिया, एल्फ्रेड पार्क उसका नाम रखा गया। और वहीं पर मेन साहब के लिए वो बनने लगा एक बहुत बड़ा, जिसे आप कह सकती महल, और थॉर्निल मेन बाद में उसका नाम पड़ा, वही पब्लिक लाइब्रेरी बनी। और वही इत्तेफाक से जो उत्तर प्रदेश लेजिस्लेटिव काउंसिल की बैठकें हुई वहाँ और मेयो हॉल में हुई सबसे पहले। और इसी के आसपास गवर्नमेंट हाउस बनाया। पहली चीज गवर्नमेंट हाउस की परिकल्पना की कि राजधानी है तो गवर्नमेंट हाउस, गवर्नमेंट हाउस जिसे आजकल हम लोग गवर्नर हाउस कहते हैं, तो वो गवर्नमेंट हाउस बना और उसी के इर्द गिर्द यानी उसके पश्चिम उसके उत्तर पूरा नया शहर बसना शुरू हुआ। यानी ये जो वर्ल्ड सिटी है, ये जो जमुना का प्रवाह क्रम है जो हम बता रहे हैं कि निरंजन टॉकीज के नीचे से चला रहा है, उसके सारा का सारा उत्तर पूरा इलाका वो पूरा नया शहर बनना शुरू हुआ। जब अठारह सौ सत्तावन नहीं हुआ था तब तक आर्मी को तो कंट्रोल आपको मालूम है 19वीं शताब्दी के शुरू में ही किला ले लिया अंग्रेजों ने और उस किले से शासन करने लगे। लेकिन एक सिविल स्टेशन बनना जरूरी था। अंग्रेज यात्री उतर रहा है, वहीं तट पर उतर के जा रहा है, और ये पूरा एक चर्च बना, Jamuna church. Jamuna church compound में खूब सारे कमरे बन गए, जैसे सराय बनती थी वैसे इन्होंने बनवा दिए। उसमें हम लोगों ने बचपन में देखा है जमुना इंटर कॉलेज के दीवालों पे खुदे हुए कुछ अंग्रेज नाम भी।
वो हम लोगों ने बचपन देखा, अब तो सब मिट मिटा गए, मालूम नहीं कितनी बार पुताई और क्या क्या हो गई, उस दौर में नहीं हुई थी। तो वो वहाँ उतरते थे और वहाँ से व्यापार करते थे। तो व्यापार करने के लिए आपको सीधे दिखाई देता, उसके जो दक्षिण वाला हिस्सा है वहाँ पर दो शहर बने थे, दो मोहल्ले बसे थे, कीडगंज मुट्ठीगंज। तो पहला सिविल स्टेशन कीडगंज मुट्ठीगंज था। बाद में जब ये बसाहट हो गई तो सिविल स्टेशन बनना, इसीलिए गवर्नमेंट हाउस के पश्चिम का पूरा इलाका सिविल लाइंस कहलाया। पहले कैनिंगटन नाम रखा, फिर जब सिविल स्टेशन बन गया तो सिविल स्टेशन। तो ये जो मेन रोड जो पहली बनाई उन्होंने गवर्नमेंट हाउस के ठीक दक्षिण पूरी बड़ी सड़क, वो किंग्स रोड कहलाती थी। अब आजकल वो महात्मा गांधी मार्ग कहलाती है। और उसको काटती हुई एक सड़क जो दक्षिण से उत्तर तक जाती थी वो कहलाती थी क्वींस रोड। और ये क्वींस रोड अब कहलाती सरोजनी नायडू मार्ग। इसी क्वींस रोड पे दाएँ बाएँ और दाएँ दोनों तरफ भवन बनवा दिए थे। और सबसे महत्वपूर्ण बात यही है कि ये पूरा इलाका यहीं से अंग्रेज पूरे प्रदेश में शासन करते थे। वो जब बंगाल में बैठा था अंग्रेज तो उसे लगता था ये पश्चिमोत्तर प्रांत है, तब इसने इसका नाम रखा था नॉर्थ वेस्टर्न प्रोविंसेस, पश्चिमोत्तर प्रांत। उसके बाद उसने उसका नाम रखा संयुक्त प्रांत, United Provinces of Awadh and Agra. उसके बाद ये जाके 24 तारीख को उत्तर प्रदेश बना, 1950 की बात है।
19वीं सदी के आखिर तक इलाहाबाद धार्मिक और सामाजिक सुधारों से संबंधित आंदोलन का केंद्र बन गया। सन 1888 में यहाँ इंडियन नेशनल कांग्रेस का चौथा अधिवेशन भी हुआ था। इसके अलावा यहाँ सन अठारह सौ बानवे में कांग्रेस का आठवां और सन 1910 में 25वां अधिवेशन भी हुआ था। इलाहाबाद शहर ने भारत की स्वतंत्रता संग्राम की लड़ाई में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इस शहर से मदन मोहन मालवीय, मोतीलाल नेहरू, पुरुषोत्तम दास टंडन और जवाहरलाल नेहरू जैसी कई हस्तियों का इतिहास जुड़ा है। शहर में कई स्थान और स्मारक हैं जो इस युग के गवाह हैं और जो इन नेताओं की धरोहर को दर्शाते हैं। ऐसा ही एक स्मारक है अल्फ्रेड पार्क, जहां 27 फरवरी सन 1931 को क्रांतिकारी और स्वतंत्रता सेनानी चंद्रशेखर आज़ाद ने अंग्रेज पुलिस अधिकारियों से घिरने के बाद खुद को गोली मार ली थी। आज़ादी के बाद इस पार्क का नाम बदलकर चंद्रशेखर आज़ाद पार्क रख दिया गया। अंग्रेज शासन के खिलाफ इलाहाबाद शहर भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन का केंद्र था और आनंद भवन जैसे कई स्थान इन क्रांतिकारी गतिविधियों के गढ़ हुआ करते थे।
1921 में इलाहाबाद म्यूनिसिपैलिटी के अध्यक्ष थे एक और भारत रत्न, राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन। ये तिलक के बहुत बड़े चेले थे और महामना मदन मोहन मालवीय के भी चेले थे, जो उदारवादी थे, हिंदूवादी थे, जो कह लीजिए। और ये तिलक जी के चेले थे, बिल्कुल उग्रवादी दल के। और पुरुषोत्तम दास टंडन अध्यक्ष हो गए। और पुरुषोत्तम दास टंडन जब अध्यक्ष हो गए तो इलाहाबाद में पहली बार वाटर क्राइसिस हुई थी। जमुना वाटर वर्क्स चलता था, उसी से पूरे शहर की सप्लाई होती थी। तो यही जल सब लोग पीते थे, लेकिन वाटर वर्क से बाकी काम होता था। क्राइसिस हो गई। सबसे पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर लाट साहब का जो वो तैरने का उनका वो बना हुआ था बहुत बड़ा वाटर टैंक, हौज का पानी बंद करवा दिया। लेफ्टिनेंट गवर्नर का पानी बंद होना समझिए कितना बड़ा तूफान राजनीतिक। और वहीं से हार्ट कोर्ट बटलर ने तय किया कि राजधानी इलाहाबाद रखना ठीक नहीं है, यहाँ के लोगों में जागृति बहुत अधिक है और ये अंग्रेजों के प्रशासन के खिलाफ हैं। और 1922 में बिना गैजेट नोटिफिकेशन के चुपचाप अंधेरे में राजधानी लखनऊ लेके वो भाग गया। अब देखिए 1921 आते आते नेहरू जी अपना मन बना चुके हैं। 1916 में लखनऊ कांग्रेस में वो गांधी जी से मिल चुके हैं, भेंट हो चुकी है, वो धीरे धीरे राजनीति में चले आ रहे हैं और वो बिल्कुल स्पष्ट कर देते हैं, मुझे अब सार्वजनिक जीवन जीवन में जाना, मैं वकालत नहीं करूंगा। स्पष्ट राय बिल्कुल बन जाती है उनकी। तो मोतीलाल जी कहते हैं अगर सार्वजनिक जीवन में जाना है तो पहले तुम प्रशिक्षण लो जाके पुरुषोत्तम दास टंडन से। तो पुरुषोत्तम दास टंडन जी म्यूनिसिपैलिटी के अध्यक्ष हैं, उसके बाद उन्हीं की शागिर्दी करते हुए नेहरू जी उसके अध्यक्ष हुए। तो इतना भयंकर माहौल बन गया था कि बिल्कुल एक जिसे कहते हैं ना कांग्रेसी माहौल, कांग्रेसी माहौल का मतलब उस जमाने में था राष्ट्रीय माहौल, यानी कि एक राष्ट्रवादी तत्व सब आ गए हैं, साम्राज्यवादियों की अब चलने वाली नहीं है। अठारह सौ सड़सठ पे अगर हम चले जाएं, अठारह सड़सठ बहुत महत्वपूर्ण है। इसलिए महत्वपूर्ण है कि दस साल बीते हैं, सैयद अहमद की किताब छप चुकी है, उसका अंग्रेजी अनुवाद हो चुका है, कॉजेज ऑफ रिवोल्ट्स, क्या कारण है विद्रोहों के, अंग्रेजों को समझ में आता है इस आदमी के पास दिमाग है यार। तो सर सैयद को पकड़ते हैं और वो बाद में लिखता है गवर्नर पत्र भी अपना कि बराबर आपसे सलाह लेनी पड़ती है, और आप आते हैं और जाते हैं, क्रम टूटता है बातों का, बेहतर हो यहाँ हम आपको एक जगह दे दे रहे हैं और यहाँ आप अपना निवास बना लीजिए। तो गवर्नमेंट हाउस के निकट, आज के हिसाब से देखें तो पाँच मिनट, वैसे दो, डेढ़ दो किलोमीटर का फासला है। बीस एकड़ की ज़मीन ठीक भारद्वाज आश्रम के लगभग सामने दे दी जाती है कि आप अपना यहाँ निवास बना लीजिए, यहाँ रहें। तो ये किस लिए अंग्रेज़ बुला रहे हैं कि आप आइए इस भवन का निर्माण कीजिए, आपसे हम निरंतर सलाह लेते रहें ताकि we are able to perpetuate our rule, हम अपने शासन को सातत्य दे सके, अविरलता बना रखें। अब सोचिए कितना बड़ा विरोधाभास है कि जो भवन बनाया जा रहा है अंग्रेज़ों के शासन के सातत्य के लिए, वही भवन आगे चल करके कांग्रेस का मुख्यालय बन जाता स्वराज भवन के नाम से, और अंग्रेज़ों की सत्ता को उखाड़ने में एक सक्रिय केंद्रीय भूमिका अदा करता है। तो ये लगभग अठारह सौ सड़सठ के आसपास ये भवन बनना शुरू हुआ और उसके बाद उन्होंने अपने बड़े बेटे के नाम पर इसका नाम रख दिया महमूद मंजिल। उनके बड़े बेटे का नाम था सर सैयद महमूद, वो भी सर हुए और सर सैयद महमूद पहले भारतीय जज थे इलाहाबाद हाई कोर्ट के। तो ये महमूद मंजिल बाद में बटेश्वर, जहाँ के अटल जी थे, बटेश्वर के बड़े जमींदार थे, मुरादाबाद में जमींदारी उनकी थी। उसी परिवार में राजा परमानंद पाठक हुए। राजा परमानंद पाठक ने अठारह सौ बानवे के आसपास खरीद लिया उनसे, महमूद, सर सैयद महमूद के लड़के की डेथ होगी तो उनके बेटे वगैरह से, वारिसों से, और अठारह सौ बानवे में उन्होंने खरीदा, छह साल रहे। अठारह सौ अट्ठानवे में बीस हजार रुपए में मोतीलाल जी ने इसे खरीद लिया। तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण है। 1869 में हाई कोर्ट बन रहा है, पुराना हाई कोर्ट वहाँ है। इस शताब्दी के प्रारंभ में नया हाई कोर्ट बनना शुरू हुआ और इसका स्ट्रक्चर बड़ा महत्वपूर्ण है। और सच्चिदानंद सिन्हा जैसे व्यक्ति यहाँ प्रैक्टिस करते थे। हाई कोर्ट का अपना एक चरित्र था। अंग्रेज हाई कोर्ट के बाद वो चरित्र आपको दूसरी तरह का दिखाई देने लगता है, जो अपने फियर्सली इंडिपेंडेंट विचारों, मौलिक जजमेंट्स के लिए मशहूर हुआ। यहाँ ऐसे ऐसे वकील हुए, ऐसे ऐसे जज हुए जो सिर्फ लिखने पढ़ने में नाम कमा गए। प्रमदाचरण बनर्जी जैसे लोगों से लेकर के कई ऐसे नाम हैं विद्वानों के जिन्होंने महत्वपूर्ण निर्णय लिए, महत्वपूर्ण मुकदमे लड़े और एक समाज में कंट्रीब्यूट किया। तो जैसे सच्चिदानंद सिन्हा को ही ले लीजिए। सच्चिदानंद सिन्हा ने पत्रकारिता में अपने यहाँ बिहार के हाई कोर्ट के आंदोलन में एक बहुत बड़ा योगदान दिया। कैसे हुआ सर सच्चिदानंद जी का बहुत बड़ा योगदान है। तो उसी तरह से हाई कोर्ट ने अपनी एक प्रतिष्ठा को बनाए रखा। देखिए, तीन प्रेसिडेंसी थी जो मेन, कलकत्ता, मद्रास, बॉम्बे। इलाहाबाद का महत्व इसलिए था कि इलाहाबाद पहला इंडिपेंडेंट यूनिवर्सिटी भी है, पहली हाई कोर्ट की पीठ अपनी स्वतंत्र पीठ भी है, और बाकी हाई कोर्ट तो बात की आप जानते हैं राज्य के नाम से चले, लेकिन इलाहाबाद हाई कोर्ट इलाहाबाद के नाम से चलता है ना, ये अपने आप। और ये फियर्सली इंडिपेंडेंट इसीलिए हो पाया क्योंकि यहाँ का माहौल पूरी तरह से राष्ट्रवाद वाला माहौल था और साम्राज्यवाद के खिलाफ था। आम आदमी की सुनवाई यहाँ के हाई कोर्ट की विशेषता होती चली और एक बौद्धिक वातावरण बना रहा काफी समय तक। मैं कोई टिप्पणी नहीं करूँगा वर्तमान पे, इतिहास का काम अतीत की बात करना है। अतीत में जैसा, और यहाँ के हाई कोर्ट जजेस और वकील भाषण देने विश्वविद्यालय जाते थे, वो पढ़ाते थे वहाँ पर, ये इसकी प्रतिष्ठा थी। एक बहुत बड़ा इंटरेक्शन दोनों जगह था, यूनिवर्सिटी और उस पे हाई कोर्ट में। और हमारे यहाँ यूनिवर्सिटी के एक टीचर का मैं एक नाम ले ले रहा हूँ, वो हिंदी साहित्य सम्मेलन में प्रधानमंत्री रहे और रीतिकाल पे भाषण देते थे, तो हाई कोर्ट के जजेस प्रिसाइड करते थे और सुनने जाते थे, वकील लोग बड़े बड़े सब बैठे सुनते थे। तो माहौल बड़ा दूसरा था और इसी माहौल ने इलाहाबाद में पत्रकारिता को भी एक राष्ट्रीय तेवर दिया और उसी पत्रकारिता के चलते साहित्य का पूरा का पूरा प्रभाव, प्रभाव मंडल जो है वो राष्ट्रवादी हो गया, राष्ट्रीय अस्मिता से प्रभावित हो गया, प्रगतिशील आंदोलन का केंद्र हो गया, परिमल का केंद्र हो गया, प्रयोगवाद का केंद्र हो गया और सारे जो बड़े-बड़े लोग थे वो इलाहाबाद की ओर इसीलिए आकर्षित होने लगे।
सदियों से इलाहाबाद या प्रयागराज ने अपने समृद्ध इतिहास, संस्कृति और विरासत को संजो कर रखा है। आज भी आप कई स्मारकों में इसकी विविध कथाएँ देख सकते हैं। ये प्राचीन युग का इलाहाबाद स्तंभ हो, मुगल काल का इलाहाबाद किला या खुसरो बाग हो, या फिर अंग्रेज़ों के ज़माने का मिंटो पार्क और स्वतंत्रता संग्राम का आनंद भवन हो, शहर का इतिहास और इसकी धरोहर सही मायने में करामाती है। ये शहर सिर्फ पवित्र नदियों के संगम की वजह से ही नहीं, बल्कि अपनी संस्कृति, इतिहास, साहित्य जैसे अद्भुत संगम की वजह से भी खास है।